हेलो मैकेनिक दोस्तों, आज है मेरे पास T V S Apache R T R one sixty super moto A B S A B S यानी एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम, और आज कंप्लीट इसी के बारे में एक्सप्लेन करेंगे how it's work A B S. A B S कैसे काम करता है, ए बी एस का मोटर ख़राब हो जाए तो कैसे पता करें, ए बी एस काम ना करे तो कैसे सही करें, सारी चीज़ों को आज एक्सप्लेन करेंगे। तो आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि पर डे इसी तरह से टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियो लाते रहें। चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं और एबीएस कैसे वर्क करता है, एबीएस के सारे प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करना है, सारी चीज़ों को कवर करेंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले हम बात करते हैं एबीएस है क्या। तो सबसे पहले अगर यहाँ पे दिखाएं तो एबीएस वाली बाइकों में यहाँ पे आपको एक मोटर देखने को मिल जाएगा जो कंप्लीट हमारा एबीएस वर्क करवाता है। और जो भी एबीएस वाली बाइक होती है उस पर यहाँ पे आपको चेकअप अडाप्टर यानी ओबीडी कनेक्टर का एक आइकन इस जगह पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे इस जगह पे देख पा रहे हैं तो इस जगह पे डिस्क का कैलिपर लगा हुआ। मेरे पास जो बाइक आई है एक्सीडेंटल क्लेम के लिए आई है और कंप्लीट का है कि हमारी गाड़ी में जो ब्रेक वगैरह प्रॉपर वर्क नहीं हो रहा है। तो आज क्या करेंगे, किस तरह से इसका एबीएस वाला ब्रेक अगर ख़राब हो जाए तो कैसे सही करना है, सारे चीज़ों को कवर करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप दिखा दें तो पहले के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा चेंजेस होता है एबीएस वाले बाइकों में। तो चेंजेस दिखाया जाए तो पहले की जो बाइक होती थी डिस्क ब्रेक वाले वेरिएंट वाली, तो यहाँ पे ये जो हमारा मास्टर सिलेंडर है और मास्टर सिलेंडर से एक पाइपलाइन निकल के आता था जो डायरेक्ट हमारा डिस्क के कैलिपर में अटैच था। और जैसे ही हम ब्रेक को प्रेस करते थे तो हमारा प्रेशर के साथ ये जो डिस्क काम करता था। बट अब की गाड़ियों में एबीएस वाले वेरिएंट में अगर देखा जाए तो सबसे पहले जो हमारा मास्टर सिलेंडर से एक पाइपलाइन आता है वो डायरेक्टली इस जगह पर आते हुए हमारा एबीएस वाले मोटर से अटैच है और दूसरा जो इसका आउटपुट निकलता है वो इधर से जाते हुए ये लाइन से होते हुए हमारे डिस्क के कैलिपर में जाता है। यानी जो हमारा फर्स्ट इस जगह पे मास्टर सिलेंडर में जितना भी ऑयल होता है, जैसे इसको हम प्रेस करते हैं तो सारा ऑयल हमारा आता है, ये जो हमारा मोटर लगा हुआ एबीएस का, इससे आता है और इससे प्रेशर बन के हमारा जाता है डिस्क के कैलिपर में। ये कंप्लीट इलेक्ट्रॉनिकल वर्क होता है, यानी कंप्लीट बैटरी से वर्क होता है, क्योंकि अगर यहाँ पे देखें तो बहुत सारे वायरिंग इसके इस वाले पॉइंट से अटैच है। तो आज इसी को एक्सप्लेन करने वाले हैं कैसे वर्क होता है, बाय the way कहीं से प्रॉब्लम आ जाए तो किस तरह से सॉल्व करना है, इसको कंप्लीट ओपन करेंगे, इसके अंदर क्या क्या होता है कंप्लीट सारे चीज़ों के बारे में डिटेल में बताएंगे। और आज से पहले जितने भी हमारे आफ्टर मार्केट मैकेनिक भाई एबीएस के ब्रेकिंग सिस्टम को लेकर घबरा रहे थे, आज सभी का प्रॉब्लम कंप्लीट सोल्यूशन इसी वीडियो में निकाल देंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आपको इसको ओपन करके दिखाते हैं कैसे इसका वर्किंग प्रोसेस है, कब एबीएस काम करता है, कब एबीएस काम नहीं करता, सभी चीज़ों के बारे में कवर करेंगे।
तो फ्रेंड बता दें एबीएस जब काम करता है जब आपकी गाड़ी 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ऊंचे में चलती है, यानी 11 या 12 उससे ऊपर जब भी आपकी गाड़ी चलती है और उस सिचुएशन में आप अगर ब्रेक को प्रेस करते हैं जब हमारा एबीएस वर्क करेगा। अगर उससे निचले कंडीशन में यानी 8, 9, 10 इसके नीचे आप अगर गाड़ी को ड्राइव कर रहे हैं तो आप आपका नॉर्मल ब्रेकिंग काम करेगा, उस सिचुएशन में आपका एबीएस वर्क नहीं करेगा। तो ये तो जनरली इसका हो गया किस तरह से हमारा वर्क करता है। अब इसके प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालेंगे। आपके पास एबीएस वाली गाड़ी आ जाती है, ब्रेकिंग काम नहीं करता है, कौन कौन स्टेप आप यूज करेंगे, एबीएस वाले मोटर को ओपन करके किस तरह से रिपेयर करना है, किस तरह से इसके ईयर को यहाँ से निकाल के इसके जो प्रेशर को बनाना है, सारे चीज़ों को कवर करेंगे। चलिए एक एक स्टेप आपको बताते हैं किस तरह से एबीएस मोटर को यहाँ से ओपन करना है, इसके ऑयल को रिप्लेसमेंट करना है और फिर बिना ईयर निकाले कंप्लीट प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालेंगे। चलिए इसके ओपनिंग का स्टेप शुरू करते हैं और सबसे पहले इसमें बता दें इसकी वायरिंग डिटेल अगर आप चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ Bajaj Pulsar UG five का जो मैंने कंप्लीट वीडियो शूट करके प्रोवाइड करवाया किस तरह से इसका वायरिंग वर्क करता है, वो वीडियो नहीं देखे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। क्योंकि इसमें हम वायरिंग को कवर नहीं करने वाले हैं, इसमें हम कंप्लीट कवर करेंगे ब्रेकिंग सिस्टम को। तो ये इसके वायरिंग के कपलर हैं, एक एक वायर के बारे में डिटेल में बताएं। अगर ज़्यादा इंटरेस्टेड आप हैं एबीएस को लेकर तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। इसमें हम ब्रेकिंग सिस्टम को कवर करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले इसके दोनों बोल्ट को ओपन करते हैं और कंप्लीट दिखाते हैं किस तरह से प्रेशर के साथ इसके अंदर ऑयल आता है और दोनों में एक एक तांबे का वॉशर डाला हुआ होता है। सारे चीज़ों को आपको हम देखिए किस तरह से एक्सप्लेन करके दिखाएंगे। चलिए दोनों बोल्ट को ओपन करेंगे, उससे पहले हम कोशिश करेंगे कि इसका एक जरा सा भी ऑयल इसके जो है पार्ट्स के ऊपर ना गिरे ताकि हमारा पार्ट्स वगैरह ख़राब ना हो। चलिए ओपन करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड देख पा रहे हैं इसके बोल्ट को जैसे थोड़ा सा लूज किए इसके अंदर से एकदम डर्टी ऑयल निकल रहा है, यानी कंप्लीट इसके ऑयल को जो है हमें रिप्लेस करना पड़ेगा और इसका जो सूटेबल ऑयल आता है डॉट थ्री का, उसी को हम यूज करेंगे। चलिए इस वाले बोल्ट को यहाँ से हम रिमूव कर देते हैं। थोड़े से आप लूज कीजिएगा तो इसके अंदर से ईयर बबल अंदर जाएगा और ऑयल बाहर आएगा, यानी आपको जब इसकी फिटिंग के दौरान बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। तो एबीएस मोटर को हम यहाँ से बाहर लेते हैं, इसके अंदर से देख पा रहे हैं ये हम इसके जो ओपन किए हैं इस जगह वाला जो ये पाइप है हमारा, ये हमारा इनपुट पाइप है और इसी से हमारा इसमें ऑयल आता है और दूसरा हमारा आउटपुट पाइप है जिससे हमारा ऑयल जाता है। इसके अंदर से दो वॉशर जो आपको हम फिटिंग के दौरान इजीली दिखाएंगे और एक और बोल्ट है उसको ओपन करते हैं। तो ये हमारा इनपुट वाला लाइन है और इसका आउटपुट लाइन नीचे हम कवर कर दिए हैं ताकि एक ज़रा सा भी ऑयल इसके पार्ट्स पे ना गिरे। प्लास्टिक वगैरह कैरी कर लें ताकि आप लोग को प्रॉब्लम ना हो। दोनों में एक एक वोरिंग होता है नीचे और बाकी एक टेन एम एम का बोल्ट होता है इसके राइट साइड पे, उसको ओपन कीजिएगा आपका एबीएस मोटर निकल आएगा। इसके ओरिंग दोनों आप सॉरी वॉशर दोनों ध्यान में रखें। तो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से दो बोल्ट ओपन करेंगे, एक नीचे और इसके राइट साइड पे दो बोल्ट होते हैं, दोनों को ओपन करेंगे और हमारा एबीएस का जो मोटर है हमारे हाथ में आ जाएगा। तो देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से हमारा एबीएस मोटर होता है। अब थोड़ा सा कन्फ्यूजन यहाँ पे ये है, क्या हम नॉन एबीएस बाइकों को एबीएस में कन्वर्ट कर सकते हैं या नहीं? तो उसका जवाब रहेगा येस। किसी भी आप नॉन एबीएस वाले बाइकों में एबीएस का मोटर असेंबल करके आप अपने बाइक की जो है ड्राइविंग स्किल आप अच्छे से ड्राइव कर सकते हैं, अच्छे से आप इसके ब्रेकिंग को जो कंफर्टेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसके अंदर दो हॉल, इसके सारे ऑयल को इसके अंदर से ड्रेन करते हैं, निकालते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो फ्रेंड ये है इसका एबीएस वाला मोटर। कुछ खास इसके अंदर वैसा कुछ होता नहीं, कंप्लीट ये यूनिट होता है जो हमारे मैकेनिक भाई घबराते हैं कि एबीएस वाली ब्रेक है, मेरे हिसाब से ये बनेगा नहीं। तो आप बेफिक्र होकर इसे यहाँ पे ये जो हमारा पोर्शन है ये हमारा इनपुट है, यानी इस वाले लाइन से हमारा ऑयल आता है। दूसरा हमारा है आउटपुट, इस वाले लाइन से हमारा ऑयल जाता है डायरेक्ट डिस्क के कैलिपर में, यानी इससे मास्टर सिलेंडर से ऑयल आता है, इससे डिस्क कैलिपर में। और इसके अंदर यहाँ पे देख पा रहे हैं बहुत सारे वायरिंग के पिन बने हुए हैं और कुछ इस तरह से कंप्लीट इसका मोटर लगा होता है। अब चलिए इसकी जो पाइपलाइन है उसको एक्सप्लेन करते हैं और फिटिंग का सही तरीका क्या है उसके बारे में आपको हम बताते हैं। परफेक्ट हमारा ब्रेकिंग सिस्टम वर्क करेगा और एबीएस भी हमारी गाड़ी की काम करेगी। यहाँ पे इसका एक इलेक्ट्रॉनिक यूनिट लगा हुआ है जिससे हमारी गाड़ी सेंस करती है कि हमारी गाड़ी कितने किलोमीटर पर आवर तय हो रही है, यानी चल रही है। बाकी इसके अंदर हमारा ऑयल फिलअप होता है। अब चलिए इसके पाइपलाइन के बारे में बात करते हैं। बिना टाइम वेस्ट की वीडियो की लेंथ लंबी ना करते हुए इसको असेंबल करेंगे और परफेक्ट ब्रेकिंग आपको हम दिखाएंगे। ये इसका एबीएस मोटर, तो ये आपको पहले बता चुके हैं। इसका जो मास्टर सिलेंडर से ऑयल इस वाले पाइपलाइन से आते हुए यहाँ तक आता है और इस वाले पाइपलाइन से जो हमारा जाता है ऑयल डिस्क के कैलिपर में जाते हैं। अब इसका प्रॉपर फिटिंग आपको दिखाते हैं। सिर्फ दो बोल्ट से हमारा एबीएस यूनिट होल्ड होता है, एक यहाँ एक यहाँ, बाकी दो ऊपर से क्लैंप लगे होते हैं। चलिए इसकी प्रॉपर फिटिंग दिखाते हैं, फिर हमारा एक जरा सा ईयर नहीं लेगी गाड़ी और ऑटोमेटिकली ब्रेकिंग काम करेगा। अब हम बात करेंगे एबीएस मोटर की फिटिंग का प्रॉपर तरीका, क्योंकि आपको अगर ज़रूरत पड़ता है कभी भी एबीएस मोटर असेंबलिंग की या फिर कभी आप इसे रिप्लेसमेंट करते हैं तो इसका सही तरीका क्या है फिटिंग का, उसी चीज़ को आपको हम बताएंगे। तो सबसे पहले इसके अंदर ऑयल का फिलअप करना होता है। अगर आपके पास इंजेक्शन होता है तो आप उससे इसके अंदर फिलअप कर दें, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसके अंदर ऑयल वैसे ही ढक्कन से या फिर किसी चीज़ से फिलअप कर सकते हैं, डॉट थ्री या डॉट फोर। तो चलिए इसके अंदर सबसे पहले हम ऑयल का फिलअप कर लेते हैं, फिर एक एक वॉशर नीचे डालेंगे, एक एक वॉशर ऊपर, और इसी तरह से हमारा एबीएस मोटर यहाँ पे टाइट हो जाएगा। चलिए इसके अंदर ऑयल का हम फिलअप कर लेते हैं। तो फ्रेंड देख पा रहे हैं इसके अंदर मैंने ऑयल का फिलअप कर लिया, डॉट थ्री का रेड वाला ऑयल डाला है, आप डॉट फोर भी यूज कर सकते हैं, बट सूटेबल इसके लिए ज़्यादातर रेड वाला डॉट थ्री ही होता है। तो जब भी आप इसके जो है एबीएस वाले मोटर में ऑयल रिप्लेसमेंट करें तो आप कोशिश करें डिस्क का जो कैलिपर और मास्टर सिलेंडर में जितना भी ऑयल है सारे ऑयल को हम रिप्लेस कर दें, ताकि इस वहाँ से जो डर्टी ऑयल इसके अंदर ना आ जाए। तो दोनों जगह का मैंने चेंज का किया है। तो आप इसको क्या करेंगे, फिटिंग का जो सही तरीका है इसको इस जगह पे पुश करेंगे और सबसे पहले एक एक नीचे वॉशर डालेंगे। इस तरह से तांबे का वॉशर होता है। तो सबसे पहले इसका जो आउटपुट वाला एरिया है उसको हम सील करेंगे। यहाँ पे आपको नज़दीक से दिखा देते ताकि परफेक्ट आपको समझ में आ सके।
तो एक वॉशर इसके अंदर डाल देंगे इस जगह पे, और उसके बाद एक वॉशर थोड़ा सा टफ है फिटिंग करना, क्योंकि दोनों जो हमारा स्टील के बने हुए पाइप हैं तो थोड़ा सा टाइट और टफ होता है। अब इसके एक ऊपर वाले भाग में वॉशर डाल के इसके बोल्ट्स को टाइट कर देंगे, दोनों बोल्ट। तो एक एक करके टाइट करना पड़ता है। और पहले हाथ से इसे टाइट करें, ये चीज़ बहुत एकदम ध्यान रखें, वरना उल्टे थ्रेड आया फिर आपका गलत थ्रेड पे चढ़ जाएगा, फिर क्या होगा आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, ऑयल का लीकेज हो जाएगा और ईयर का भी यहाँ से मिश्रण हो जाएगा, जिससे आपका ब्रेकिंग काम नहीं करेगा। तो चलिए इसके दोनों बोल्ट्स को हम टाइट कर लेते हैं। एकदम नॉर्मल है, एक एक वॉशर अंदर डालना है, एक एक वॉशर बाहर डालना है, फिर कम्प्लीटली टाइट करना है। तो अब चलिए इसे फुल्ली टाइट कर लेते हैं हम, फिर ब्रेक को प्रेस करके इसके अंदर से ईयर को रिलीज करेंगे। तो इसको हल्के हाथों फंसाने के बाद क्या करेंगे, इसके जो बॉडी में बोल्ट टाइट है उसको टाइट कर लेंगे, तभी हीट होके ये टाइट होगा, वरना फिर नहीं हो पाएगा। तो एक बोल्ट इसके निचले साइड पे है, एक इसके अपोजिट साइड। तो दोनों बोल्ट को फुल्ली टाइट कर लिया ट्वेल्व एम एम के स्पिनर की मदद से। अब इसके जो सॉकेट और क्लैंप है वायरिंग हार्नेस का, उसको हम यहाँ पे अटैच कर देंगे। और आप अगर बेझिझक और बिना टाइम वेस्ट किए इसका सब काम करना चाहते हैं या फिर ईयर वगैरह निकालना चाहते हैं, तो इसका ब्रेक ब्लीडर करके एक टूल आता है, जिससे आप यहाँ पे लगा करके इसके जो ईयर वगैरह कंप्लीट निकाल सकते हैं। उसको अगर परचेज़ करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, ब्रेक ब्लीडर। तो इसको मैंने टाइट कर दिया। अब चलिए इसके ब्रेकिंग देखते हैं कैसा है। तो ब्रेकिंग लगाने के बाद तो देख पा रहे हो कुछ ये ज़्यादा ही दब जा रहा है। तो क्या है कि इसके अंदर थोड़ा सा एयर रह गया, तो इसको यहाँ से रिलीज़ कर देंगे। यहाँ पे टेन एम एम के स्पिनर को थोड़ा सा लूज करेंगे और इसको हम फुल्ली भी टाइट करते हैं जितना पहले था उसके अकॉर्डिंग। अभी देख पा रहे हैं ये हमारा एक्सीलेटर में टाइट हो जा रहा है। तो ये थोड़ा सा इसके अंदर से और ईयर को रिलीज़ करते हैं ताकि हमारा ब्रेकिंग कंफर्टेबल हो जाए। तो फ्रेंड सारे स्टेप को यूज़ कर लिया, ऑयल वगैरह का जो ईयर कंप्लीट निकाल दिया। अब ब्रेकिंग देख पा रहे हैं कितना कंफर्टेबल हो गया पहले के अकॉर्डिंग। और क्या है कि आप ऑयल को इसी तरह से रिप्लेसमेंट कर सकते हैं, ABS मोटर को बेझिझक आप ओपन करके कंप्लीट ऑयल वगैरह रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। हमारे जो आफ्टर मार्केट मैकेनिक भाई डरते हैं, डरना नहीं है, बेफिक्र ABS का काम आप कर सकते हैं। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छी सी टॉपिक लेकर, तब तक के लिए thanks for watching और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट बनाए रखिए, ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।